दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत ही जबरदस्त होंगे और एक नई बिजनेस अपॉर्चुनिटी का इंतजार कर रहे होंगे जो आज आपको मिलने वाली है Franchise Batao के चैनल पर। मैं हूं Ashish Aggarwal, आपका अपना बिजनेस दोस्त, और आज आपके साथ शेयर करूंगा एक Food Business Opportunity. दोस्तों, इंडिया में ज्यादातर लोग फूडीज हैं। हम सभी लोगों को खाना बड़ा पसंद है, खाना भी पसंद है और खिलाना भी पसंद है। हम बात करें तो हर राज्य की अलग-अलग स्पेशल डिशेस होती हैं, हर जगह आपको कुछ ना कुछ नया खाने को मिलेगा। और दोस्तों, इसी चीज को देखते हुए आज जो ब्रांड है वो आपके लिए लेकर आया Food Of Indians. जी हाँ दोस्तों, जिस ब्रांड की आज मैं आपसे बात करने वाला हूं, इस ब्रांड का नाम है Food Of Indians. इस ब्रांड की यूएसपी ये है कि यहां पर आपको 200 से ज्यादा अलग-अलग डिशेस मिलेंगी, 200 से ज्यादा ऐसी डिशेस मिलेंगी जिनका के नाम सुनकर भी आपके मुंह में पानी आ जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, सबसे बड़ी यूएसपी यही है कि यहां पर नंबर ऑफ डिशेस ज्यादा हैं। दोस्तों, इसके अलावा फूड की अगर हम बात करें तो फूड में इंपॉर्टेंट होता है क्वालिटी एंड हाइजीन। तो क्वालिटी और हाइजीन दोनों आपको मिलने वाली है Food Of Indians में। अगर हम बात करें यहाँ पर आपको मेन्यू क्या-क्या मिलेगा, तो दोस्तों जैसे कि मैंने बताया एक बहुत लंबा चौड़ा मेन्यू है, लेकिन कुछ स्पेशल मैं आपको बता दूं, आपको Noodles मिलने वाले हैं, Pizza मिलने वाला है, गार्लिक ब्रेड मिलने वाली है, आपको इसके अलावा चाप मिलने वाली है, आपको इसके अलावा
पाव भाजी, दम आलू, राजमा नान, पराठे ये खुद की बनाते हैं।
दोस्तों इसके अलावा मैगी, मैगी के लिए इनका स्पेशल लेख छपा हुआ है दैनिक भास्कर में, इनको वहां पर भी आ, उल्लेख किया गया है। दोस्तों ये जो फूड ऑफ इंडियन ब्रांड है, ये ब्रांड इंदौर से शुरू हुआ ब्रांड है और आज पूरी इंडिया में ये अपनी फ्रेंचाइजीज दे रहे हैं। ये एक ऐसा ब्रांड है जो कि लोगों को प्रॉफिटेबिलिटी जल्दी लाकर देता है, जो लो इन्वेस्टमेंट में स्टार्ट होता है, साथ ही साथ आपको पूरा पूरा सपोर्ट करता है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे यहां पर आपको क्या मेन्यू मिलने वाला है, कितनी आपकी इन्वेस्टमेंट आने वाली है, किस तरीके से आप इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं और क्या प्रॉफिटेबिलिटी होगी। तो जैसे कि मैंने बताया कि ये ब्रांड इंदौर से शुरू हुआ है, तो यहां पर आपको इंदौर की डिशेस तो मिलेंगी ही मिलेंगी, साथ ही साथ आपको पूरी इंडिया से अलग-अलग डिशेस मिलने वाली हैं। दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें मिलने वाली हैं। जैसे हम बात करें इंडिया का नेशनल ड्रिंक, चाय भी मिलेगी, कॉफ़ी भी मिलेगी, Ice Creams भी मिलेंगे, Mocktails भी मिलेंगे आपको, Mocktails के अलावा Nachos भी मिलेंगे, Nachos के अलावा आपको Momos, burger, garlic bread, pizza, noodles, chaap और इसके साथ साथ बहुत सारी अलग-अलग डिशेस हैं। अगर आप इसका कंप्लीट मेन्यू जानना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में नंबर नजर आ रहा होगा, स्क्रीन पर भी आपको नंबर दिखाई दे रहा होगा, आप इस नंबर पर कॉल करके इनकी कंप्लीट मेन्यू हमसे मंगवा सकते हैं। ये तो बात रही इनके मेन्यू की। अब हम बात करते हैं इनके टेस्ट की। दोस्तों इनके यहाँ पर जो भी लोग आते हैं सभी लोग इनकी तारीफ करके जाते हैं, क्योंकि इनका जो टेस्ट होता है वो हर एरिया के हिसाब से, हर राज्य के हिसाब से, जहां पर भी इनका आउटलेट खुलता है उसके हिसाब से, वहां के लोगों के टेस्ट के हिसाब से उन्हें टेस्ट देते हैं, ताकि उनको बहुत अच्छा फील आए।
दोस्तों अगर हम बात करें इनके आउटलेट्स की, तो इनके आउटलेट्स का एम्बियंस बहुत ही ज़बरदस्त होता है। कुछ पिक्चर्स मैं आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, आप देखिए कि आप जब किसी ऐसे आउटलेट के अंदर जाएंगे तो आपको बैठ के खाने में मज़ा आएगा। तो ये बात थी इनके आउटलेट की। अब हम बात करते हैं कि आप किस तरीके से इस ब्रांड की फ्रेंचाइजी ले सकते हैं। तो दोस्तों फ्रेंचाइजी के लिए इन्होंने बहुत ही नॉमिनल चार्जेस रखे हैं। आज के दिन अगर आप कोई इतनी सारे डिशेस के साथ अपना आउटलेट भी खोलेंगे तब भी आपको 15 लाख रुपए के आसपास का इन्वेस्टमेंट आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर Food Of Indians ने बहुत ही आर एन डी की है, बहुत ही लो बजट में एक ऐसा कैफे स्टार्ट किया है जहां पर कि आपको प्रॉफिटेबिलिटी ज़्यादा है और इसीलिए इनका जो टोटल इन्वेस्टमेंट है इंक्लूडिंग फ्रेंचाइजी फी वो है दोस्तों सिर्फ साढ़े छह लाख रुपए। आप मात्र साढ़े छह लाख रुपए से भी Food Of Indians की फ्रेंचाइजी स्टार्ट कर सकते हो, जिसमें कि फ्रेंचाइजी फीस भी इंक्लूडेड है। अगर मैं बात करूं कि कितना एरिया आपको चाहिएगा तो आप 250-300 स्क्वायर फीट में भी आसानी से Food Of Indians की फ्रेंचाइजी ले सकते हो। अगर आपके पास बड़ा एरिया होगा तो उसके इंटीरियर में और चीज़ों में आपका इन्वेस्टमेंट थोड़ा ज़्यादा लग सकता है। तो ये तो बात थी आपके इन्वेस्टमेंट की। अब हम बात कर लेते हैं प्रॉफिटेबिलिटी की। तो अगेन मैं बहुत सारे वीडियोस में बताता हूं, आज मैं आपको फिर से रिपीट कर रहा हूं, अगर आप किसी भी Food Business में एंटर करेंगे तो वहां पर आपकी प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी होती है, आसानी से आपको 40 से 50% का प्रॉफिट मार्जिन मिल जाता है।
अगर आपकी सेल्स पर डे दस हज़ार की भी होती है।
तब भी आसानी से आप सारे खर्चे निकालकर अस्सी हज़ार रुपए से लेकर लाख रुपए तक कमा लोगे। और दस हज़ार की सेल इतने बड़े मेन्यू के साथ करना बहुत छोटी बात होगी। अगर आप मार्केटिंग एंड प्रमोशन में थोड़ा पैसा खर्च करेंगे तो आसानी से दस हज़ार की सेल आपकी आ जाएगी, अगर आपने लोकेशन सही चुनी है, अगर आपके जो कुक हैं वो कुक अच्छा कुक कर रहे हैं। और यहाँ पर मैं आपको यूएसपी बता देता हूँ।
यहाँ पर सबसे बड़ी यूएसपी ये है कि Food Of Indians आपसे कोई भी मेंटेनेंस और रॉयल्टी चार्ज नहीं करता है, जिसकी की वजह से आपकी प्रॉफिटेबिलिटी ज़्यादा होती है। यहाँ पर आपको ट्रेंड शेफ भी प्रोवाइड किए जाते हैं।
अब इसके अलावा आपको मार्केटिंग में खर्च करना है, आपको हाइजीन पे ध्यान देना है, आपको क्वालिटी पे फोकस करना है। अगर ये कुछ चीज़ें कर लेंगे तो आसानी से आपकी सेल दस हज़ार की तो आ ही जाएगी। और आज के दिन स्विगी, जोमेटो और बहुत सारे ऐसे एग्रीगेट प्लेटफॉर्म के जरिए आप महीने की बीस पच्चीस हज़ार की भी सेल्स कर लेते हैं। अगर आप पच्चीस से तीस हज़ार रुपये की सेल अचीव कर लेते हो डेली की, तो इस आउटलेट से दो लाख रुपये महीना कमाना भी कोई बड़ी बात नहीं है। बहुत सारे लोग इतनी इनकम आसानी से अर्न कर रहे हैं, तो आप भी कर सकते हो। अब हम बात करते हैं जो इन्वेस्टमेंट है इसके ब्रेकअप की। तो इस इन्वेस्टमेंट का ब्रेकअप क्या है ये जान लेते हैं। जैसे कि दोस्तों मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूं, यहां पर आपको सेंटर फर्निशिंग पर खर्चा आता है, पीओपी सीलिंग पर पचासी हजार रुपए के आसपास खर्चा आ जाता है, फर्नीचर फिक्सचर पे खर्चा आएगा, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट पे आपका कुछ खर्चा आएगा, किचन इक्विपमेंट्स आपको इसी इन्वेस्टमेंट में मिलने वाले हैं, और इसके अलावा इंटरनेट वायरलेस कनेक्शंस इसमें आपको कुछ खर्चा आएगा। साथ ही साथ दोस्तों यहां पर अगर हम बात करें तो आपके कंज्यूमेबल्स, लाइसेंस कॉस्ट और फ्रेंचाइजी फी, ये सब मिलाकर कंपनी की जो टोटल इन्वेस्टमेंट आने वाली है वो आने वाली है साढ़े छह लाख रुपए। तो ये आपके लिए इन्वेस्टमेंट का ब्रेकअप था कि साढ़े छह लाख रुपए में कंपनी आपको एक कंप्लीट स्टोर स्टार्ट कर कर दे रही है। अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो कंपनी आपसे फ्रैंचाइज़ी फीस ले रही है इसमें आपको कंपनी क्या-क्या देने वाली है। अगेन मैं आपके साथ स्क्रीन पर इनकी कंप्लीट डिटेल शेयर करता हूं। यहां पर आपको मिलने वाला है फ्रैंचाइज़ी फीस के अगेंस्ट आपको इंटरनल ब्रांडिंग मिलेगी, आपको ग्लो साइन बोर्ड मिलेगा, एक महीने की सैलरी देगी कंपनी दो शेफ की, पैम्पलेट्स मिलेंगे आपको, Facebook and Instagram paid promotion company करेगी, आपको menu card, paper napkin, staff dresses, आपको लाइफ टाइम एग्रीमेंट मिलेगा, मटेरियल बायबैक की गारंटी आपको मिलेगी, डोर डिलीवरी रॉ मटेरियल मिलेगा और बहुत सारी चीजें आपको मिलने वाली हैं। अगर आप Food of Indians FOI की Franchise लेते हैं तो जो फ्रैंचाइज़ी फीस भी ले रहे हैं इसमें भी आपको बहुत सारी चीजें आपको इनबिल्ट दे रहे हैं। मतलब कि आपको कंपनी साढ़े छह लाख में इसीलिए खुलवा के दे पा रही है क्योंकि कंपनी आपको एंड टू एंड पूरा पूरा सपोर्ट करती है आपके बिजनेस को स्टार्ट कराने में। तो ये तो बात थी आपके इन्वेस्टमेंट के ब्रेकअप की और साथ ही साथ आपके फ्रैंचाइज़ी फीस के ब्रेकअप की। साथ ही साथ मैंने आपको बताया प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में। नाउ अब हम जानते हैं इस कंपनी की यूएसपी क्या है। तो क्या आपको स्टोर ओपनिंग से पहले कंपनी आपको सपोर्ट देती है और क्या सपोर्ट आपको स्टोर ओपनिंग के बाद मिलता है। तो सबसे पहले दोस्तों स्टोर ओपनिंग से पहले आपके स्टाफ जो भी आपको कुक रखने हैं उन कुक को अपॉइंट करने की जिम्मेदारी कंपनी लेती है। सो दोस्तों अगर हम बात करें प्री ओपनिंग की कि आपकी ओपनिंग से पहले कंपनी आपको किस तरीके से सपोर्ट करती है, तो सबसे पहला सपोर्ट तो होता है आपका स्टोर सेटअप का, कि स्टोर सेटअप कैसे होगा, उसका आर्किटेक्ट डिजाइन क्या होगा, कैसे आपकी मशीनरीज लगेंगी, क्या आपका सेटिंग्स होगा और सब चीज़ों के बारे में कंपनी आपको पूरा पूरा गाइड करती है। और जब ये सब चीज़ें हो जाती हैं तो आपकी मार्केटिंग की बारी आती है। प्री ओपनिंग की अगर हम बात करें तो उसमें F B and insta marketing, pamphlet distribution और अलग अलग तरीके से मार्केटिंग करती है, सो that कि पहले दिन ही आपके पास एक अच्छा खासा क्राउड आए। तो दोस्तों ये तो थी प्री ओपनिंग। सबसे बड़ी जो किसी भी कंपनी की किसी भी ब्रांड की जिम्मेदारी होती है, जब वो कोई Franchise आउटलेट खोल लेता है तो Franchise आउटलेट ओपन करने के बाद वो अपनी फ्रैंचाइज़ी को सपोर्ट करे, और यहां पर बहुत सारे ब्रांड फेल हो जाते हैं, लेकिन Food of Indian बहुत ही डेडिकेटेड है और यहां पर आपको बहुत सारा सपोर्ट मिलने वाला है जब एक बार आप फ्रैंचाइज़ी ले लोगे उसके बाद। तो यहां पर मैं आपको अगेन स्क्रीन पर दिखा रहा हूं कि आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलने वाले हैं। पोस्ट लॉन्च सपोर्ट की अगर हम बात करें तो यहां पर आपको सारे सप्लाईज आपको कंपनी से मिलेंगी, डोर स्टेप आपके आपके घर तक पहुंचा कर देंगे सारे डिलीवरी, आपको मटेरियल बायबैक गारंटी मिलेगी, पंद्रह दिन का क्रेडिट मिलेगा, साथ ही साथ कुक एक महीने के लिए कंपनी देगी आपको अपने पास से। और इसके अलावा लोकल इन्फ्लुएंसर या फूड ब्लॉगर के द्वारा भी आपकी मार्केटिंग कराई जाएगी। कंपनी आपके लिए मार्केटिंग पर बहुत पैसा खर्च करती है, कुछ कंपनी करती है, कुछ आपको गाइड कर देती है कि अगर आप ये करेंगे तो आपको अच्छा बेनिफिट आ जाएगा। और दोस्तों इतना ही नहीं, इसके अलावा आपके लिए स्टाफ हायरिंग, आपके लिए स्विगी और जोमेटो पर ऑनबोर्डिंग कराना, आपके लिए लोकल मार्केटिंग करना और आपको टाइम टू टाइम आपको विजिट्स देना, ये सारी चीजें कंपनी करती है। आपको सुपरवाइज, आपका स्टोर का रेगुलर सुपरविजन होना, आपका कोई नया स्टाफ आया है उसको ट्रेनिंग देना, हर चीज कंपनी आपके लिए करती है सो that कि आपका जो स्टोर है वो स्मूथली रन करे। और दोस्तों इनके इन्हीं क्वालिटीज की वजह से इनका स्टोर्स आज सक्सेसफुली रन कर रहे हैं और इनको अवार्ड भी मिला हुआ है उबर ईट्स की तरफ से भी और एफएम की तरफ से भी, जो अवार्ड भी मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूं। तो अगेन ये कंपनी एक बहुत ही ग्रोइंग कंपनी है, इंदौर की ये कंपनी है जो पूरी इंडिया में नाम कमा रही है। और अगर आप इनकी फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं तो फ्रेंचाइजी लेना बड़ा ही सिंपल है। आपको स्क्रीन पर नंबर दिया गया है, डिस्क्रिप्शन में नंबर है, आप इन पर कॉल करके हमसे संपर्क कर सकते हो और आपको हम इनकी फ्रेंचाइजी दिलाने में आपकी पूरी पूरी हेल्प करेंगे। और दोस्तों ये इसका प्रोसेस क्या रहता है, जैसे कि आपने कॉल किया, कॉल करने के बाद हम समझेंगे कि आप कहाँ से बोल रहे हैं, आपके पास कितना एरिया चाहिए वो है कि नहीं है, आपकी लोकेशन क्या है, उस लोकेलिटी में कंपनी जाना चाहती है कि नहीं जाना चाहती है, ये सब चीज़ें हम समझेंगे। और समझने के बाद अगर हमें लगता है कि हाँ ये सब चीज़ें ओके हैं, देन आपकी जो प्रोफाइल है कंपनी को रेफर की जाएगी और कंपनी की तरफ से अप्रूवल आने के बाद आपको इनिशियल टोकन अमाउंट पे करना पड़ेगा। और उसके बाद कंपनी विजिट होती है, विजिट होने के बाद आपका लेआउट्स वगैरह सब डिजाइन होते हैं और एक एक करके आपको मटेरियल भेजा जाता है और इन बिटवीन आपका एग्रीमेंट साइन अप हो जाता है, एलओआई साइन अप हो जाता है और आपकी फ्रेंचाइजी एक महीने के अंदर अंदर आपके अपने शहर में स्टार्ट हो जाती है और आप इनकम अर्न करना शुरू कर देते हो। तो दोस्तों ये कंपनी बहुत ही प्रोफेशनल कंपनी है, बहुत ही स्ट्रेटेजिक तरीके से ग्रो कर रही है, तो आप भी इनकी ग्रोथ में इनके हिस्सेदार बन सकते हो। आज आपको बहुत ही कम कीमत में फ्रेंचाइज मिल रही है, कल हो सकता है इसी के लिए आपको ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना पड़े, तो आज सही मौका है, सही समय पे फोन उठाइए, कॉल करिए, या फिर दोस्तों आप डिस्क्रिप्शन पे दिए गए गूगल फॉर्म को फिल कर कर भी अपनी जानकारी दे सकते हैं और आपको कंपनी के ऑफिशियल्स की तरफ से कॉल आ जाएगा। तो ये थी आज की पूरी जानकारी Food Of Indians की। ऐसी ही बिजनेस अपॉर्चुनिटीज आपको मिलती रहेगी Franchise Batao पर। देखते रहिए Franchise Batao और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपका एक एक सब्सक्रिप्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। और वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करिए ताकि लोगों को पता लगे कि क्या जबरदस्त बिजनेस अपॉर्चुनिटी है उनके लिए इंडिया की। जय हिंद, जय भारत।